Hello friends, welcome to my channel home science. Friends देखिए, आज मैं आपके लिए एक कलर का ये बहुत ही प्यारा सा pattern लेकर के आई हूँ। इस pattern को आप किसी भी प्रोजेक्ट में बना सकती हैं। जेंट्स के sweater पर ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा सा दिखेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, इस pattern को बनाने के लिए हमें चाहिए थ्री के मल्टीपल फंदे, तीन के गुणे तीन फंदे लेने होंगे। और देखिए हमारा जो डिज़ाइन है तिरछा चलेगा। फ्रेंड्स, इस pattern को बनाना हम शुरू करते हैं। वीडियो के एंड तक आप हमारे साथ रहिए। हमारे pattern की जो फर्स्ट रो होगी राइट साइड से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। और देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर लिए फिफ्टीन स्टिचेस कॉस्ट ऑन किए हैं, पंद्रह फंदे लिए हैं। साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे, एक फंदे को बिना बुने उतार लेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे, एक फंदे को बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, एक फंदा बिना बुने उतारना। तो ये जो तीन फंदे, इन्हीं फंदों को आपको रिपीट करते हुए जाना है पहली सिलाई पर। साइड में यहाँ पर ये दो फंदे दिख रहे हैं, तो एक फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे और साइड वाले फंदे को सीधा बुनेंगे। सेकेंड रो पर आते हैं बैक साइड से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और देखिए जो जैसे फंदे हैं उनको वैसे ही बनाएँगे। बुना हुआ फंदा सीधा, उसको बिना बुने, जो बुना हुआ है उसको बुनेंगे और बिना बुना हुआ है ना तो उसको हम बिना बुने ही उतार लेंगे। दो फंदे सीधे, बिना बुना हुआ फंदा बिना बुने ही उतार लेंगे। थर्ड रो पर आते हैं राइट साइड से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे। और देखिए यहाँ पर ये दो फंदे हैं ना, तो इनको हम सीधा बुनेंगे और इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे, इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। इन दोनों फंदों को सीधा बुनेंगे, इस फंदे को बिना बुने ही उतार लेना है। तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, चौथी सिलाई पर आते हैं बैक साइड से उल्टी तरफ से, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे और जो बाकी के फंदे हैं इन सभी को हम उल्टा बुन लेंगे।
चार सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। अब देखिए आगे को किस तरह से बनाएँगे। आगे की सिलाइयाँ साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे, धागा आगे लेकर के आएँगे, एक फंदे को उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे। अब देखिए यहाँ पर पहली सिलाई में हमने यहाँ पर इस फंदे को बिना बुने उतारा था, अब की बार में पांचवी सिलाई पर इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे। दो फंदे उल्टे बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे, इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे और इस फंदे को और इस फंदे को उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे ले जाएँगे, इस फंदे को बिना बुने उतारेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। देखिए ये जो सीधा फंदा है ना, इसके साइड वाला फंदा हम बिना बुने उतारेंगे। छठी सिलाई पर जो जैसे फंदे हैं उनको वैसा ही बनाना है। सीधे फंदे पर सीधा फंदा बनाएँगे और जो बिना बुना हुआ है इसको हम वैसे ही बनाएँगे, बिना बुने ही उतार लेंगे। सातवीं सिलाई पर आते हैं, सीधी तरफ से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे। अब देखिए ये वाला जो फंदा इसको बिना बुने उतार लेना है और जो फंदे इनको हम सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से। आठवीं सिलाई पर आते हैं, उल्टी तरफ से साइड वाला फंदा बिना बुने उतारने के बाद में सारे फंदों को हम उल्टा बुन लेंगे। आठ सिलाइयों को बनाने के बाद में हमारा डिजाइन कुछ इस तरह से बन करके आएगा। अब देखिए नमी सिलाई पर साइड वाला फंदा बिना बुने उतार लेंगे। अब देखिए ये वाला जो सीधा फंदा था ना, तो इसके साइड वाला फंदा बिना बुने उतारेंगे, धागे को आगे लेकर के आएँगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे। तो फ्रेंड्स हमारा जो डिज़ाइन है इसी तरह से ये तिरछा बनता जाएगा।
देखिए नमी सिलाई पर बारह सिलाइयाँ होंगी, वो रिपीट करनी है। दसवीं सिलाई पर जो फंदे जिस तरह के हैं उन्हें हमें वैसे ही बनाना है। ग्यारहवीं सिलाई पर आते हैं, साइड वाला फंदा बिना बुने उतारने के बाद में इस फंदे को भी बिना बुने उतारेंगे और जो बाकी के फंदे इनको हम सीधा बुन लेंगे। बारहवीं सिलाई पर आते हैं, उल्टी तरफ से सारे फंदों को उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे pattern की जो बारह सिलाइयाँ हैं यहाँ से लेकर के यहाँ तक बारह सिलाइयाँ कंप्लीट हो जाती हैं। तेरहवीं सिलाई पर बिल्कुल उसी तरह से बनाएंगे जैसे हमने यहाँ पर ये शुरुआत की थी। पहली सिलाई से दो फंदे उल्टे बुनेंगे, एक फंदा बिना बुने उतारेंगे। जिस तरह से हमारी पहली सिलाई बने बिल्कुल तेरहवीं सिलाई जो है फर्स्ट रो की तरह ही बनेगी। ट्वेल्थ रो रिपीट pattern है ये। इन्हीं सिलाइयों को आपको रिपीट करते हुए जाना है। बहुत ही प्यारा सा दिखता है डिज़ाइन gents sweater पर। तो फ्रेंड्स, मेरा अगर वीडियो आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ताकि मेरी जो भी नई आने वाली वीडियो उसको नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय।